Power of attorney क्या है? Power of attorney को पीओए या अधिकार पत्र या मुख्तार पत्र के नाम से जाना जाता है। Power of attorney दो प्रकार के होते हैं, एक जनरल power of attorney, दूसरा स्पेशल power of attorney. तो पहले हम जानते हैं कि power of attorney क्या होता है। यह एक लिखित दस्तावेज होता है जिसमें एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को यह अधिकार देता है कि किसी निजी कार्य, व्यापार या कानूनी कार्य में उसे रिप्रेजेंट करे या उसका प्रतिनिधित्व करे। जिसको अधिकार देता है उसे मुख्तार या अटॉर्नी शब्द से जाना जाता है। अब हम जानते हैं लीगल टर्म में power of attorney क्या है। एक कानूनी दस्तावेज जिसके द्वारा किसी अन्य व्यक्ति को उसके कानूनी प्रतिनिधित्व के रूप में घोषित किया जाता है। घोषित प्रतिनिधि को एजेंट कहा जाता है और अधिकृत प्रतिनिधि को प्रिंसिपल कहा जाता है। एजेंट अपनी सभी कानूनी, वित्त और अन्य मामलों में प्रिंसिपल की ओर से निर्णय ले सकता है। एजेंट को एडवोकेट होना ये ज़रूरी नहीं है। एजेंट को प्रिंसिपल के द्वारा लिखे power of attorney के हिसाब से कार्य करना होता है। अगर एजेंट power of attorney से बाहर कार्य करता है तो प्रिंसिपल उसके लिए कंपनसेशन ले सकता है। General power of attorney. General power of attorney के साथ रियल एस्टेट या अचल संपत्ति खरीदने या बेचने जैसा काम कर सकता है। जनरल power of attorney के माध्यम से आपको अपने पैसे और संपत्ति के बारे में निर्णय लेने की शक्ति देता है। बैंक खातों या बंधक क्रेडिट कंपनी का प्रबंधन करने के लिए, बिलों का भुगतान करने के लिए, पेंशन या लाभ एकत्र करने के लिए और ज़रूरत पड़ने पर सेल, ट्रांसफ़र, बेचने के लिए अनुमति देता है। एक बार जनरल power of attorney पंजीकृत होने के बाद तुरंत उसके बाद उसका उपयोग किया जा सकता है, लेकिन जनरल power of attorney को किसी भी समय रद्द किया जा सकता है। जनरल power of attorney को रद्द करने के लिए जिसको power of attorney दी गई है उसको नोटिस देना होता है और पब्लिक में भी नोटिस इशू करना होता है। अब हम जानते हैं कि स्पेशल power of attorney क्या होता है। स्पेशल power of attorney किसी विशेष कार्य के लिए बनाई जाती है, जैसे प्रिंसिपल एजेंट को सरकारी भुगतान के लिए स्पेशल power attorney देता है तो उसे सिर्फ सरकार का भुगतान ही किया जा सकता है।
बेनिफिट्स ऑफ पीओए यानी power of attorney. एक निश्चित स्थान पर अपनी मौजूदगी होने से बचा जा सकता है। एजेंट को अपने लिए निर्णय लेने की शक्ति प्रदान करता है। यह परिवार के सदस्य को एजेंट के रूप में रहने का अधिकार की शक्ति का प्रयोग करने का अवसर देता है। यह एजेंट को पूंजी की योजना बनाने और लेन देन करने की पावर देता है। यदि एजेंट परिवार का सदस्य या विश्वसनीय व्यक्ति है तो आपको किसी बात की चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। Validation of power of attorney. Power of attorney की वैधता। प्रिंसिपल या एजेंट की मृत्यु के बाद power of attorney मान्य नहीं होती है। यदि प्रिंसिपल किसी दुर्घटना के कारण हस्ताक्षर करना बंद कर दे तो power of attorney पहले ही समाप्त हो जाती है। इसके अलावा प्रिंसिपल पिछले पीओए को भी रद्द कर सकता है। जब कोई नई power of attorney बनती है तो पुरानी अपने आप रद्द हो जाती है। काम पूरा होने के बाद स्पेशल power of attorney को समाप्त कर दिया जाता है। इसमें दोनों पक्षों की सहमति से समाप्त किया जाता है। अगर किसी कारणवश एजेंट एक साल के भीतर power of attorney का गलत उपयोग करने लगे तो इस मामले में कोर्ट में शिकायत दर्ज कराई जा सकती है। यदि कोई समस्या है तो उसे रद्द भी किया जा सकता है। एजेंट को प्रिंसिपल को कंपनसेट भी करना पड़ता है।